Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे यार, तो मैं भी ठीक हूँ, तो जैसे कि भी अपने थमले कंदर देख लिया होगा, कि आज किस वीडियो के अंदर यार हम बात करेंगे, कि जो अपना इस आट तू जो तलवंडी वाड़ा राणा वाड़ा रोड़ है, उसके उपर काम भी आने वाड़े हैं, तो उसके चकर में मैं थोड़ा स्टड़ी पर फोकस कर रहा हूँ, लेकिन कोई नहीं, अभी दो तिन दिन के बात है, फिर मैं कॉंटिनू इस पर होंगा, और ट्रेवल अगर भी मेरा कंपलीट हो जाएगा, सारा फिर आराम से बैठके बात वीडियो के अंदर माप को तलंडी वाणा जो रोड है, उसके बारे पडेट दे देता हूँ, तो उससे पहले माप से रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ, कि चैनल पे नहीं आए हो, सब्सक्राइब कर बटन जरूर दबा देना, वीडियो से लिगे हो, लाइफ जरूर करना, और जो लोग चैनल पे नहीं आए हैं, उनको मैं बता देता हूँ, कि मैं अपना एरपोर्ट डवलोमेट से निटीड वीडियो डालते रहता हूँ, तो मेक्शोर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, पहले वो देखा आप मोबाल स्क्र इनके उपर, तो जो अपना एरपोर्ट रोड और तलवंडी वाड़ा रोड है, उसके बारे में क्याप डेट है, वो माद बात करता हूँ, तो उसके लिए मैं गैलरी ओपन करता हूँ, तो यहां पे देखिए, विरोध परदशन, एरपोर्ट रोड बंद करने पहुंची टीम का तलवंडी राणा के ग्रामिनों ने किया विरोध, तो पूरी क्या डीटेल है, वो हम समझते हैं, तो यहां पे देखिए, एरपोर्ट जो रोड है, वो बंद करने पहुंची थी टीम, और उन्हों ने जो तलवंडी वाड़ राणा के जो गाउं के है, वो ग्रामिन रजनीस के नेतिरतव में टीम बेरिगेडिंग करने पहुंची, पुलिस टीम भी मौके पर थी, वहां से गुजर रहे, वहां चाला को ने इनका विरोध कर दिया, और जबरती बेरिगेडिंग हटा दी, मगर पुलिस बल कम होने के चलता है, ग्रामिन रास्ता खोलने को ले आसुक रोड बोटलिंग प्लांट के पास मिट्टी डाल कर आदा रोड पहले ही बंद कर दिया था, विरोध सवरूप रहा चलते ग्रामिन एकरतित हो गए और उनने मौके पर रोड को बंद नहीं करने दिया, विरोध बढ़ता देकर अधिकारी वा पुलिस मौके से चली देखें धरने पर बैठें ग्रामिन सुबह नो से पाँच बजे तक रहेगा, यहां पर देखें तलोणी राना के सरपंच दयाल सिंग मौलिया ने बताया कि ग्रामिन शुरुवात से ही विरोध कर रहा है, यानि जो ग्रामिन लोगों शुरुवात से विरोध करें, अचान धरने पर बैठे उन्होंने कहा कि रोड बचाव संग्रश शमीती का फैसला है कि वे कल कल सुबह नो से पांच बजे तक एरपोर्ट के पास धरने पर बैठेंगे तो यहां पर देखें गरामिन बोले रास्ता बदला तो दोगुनी दूरी करने पर सकती है तो यह क्यों धरने बैठेंगे अभी यह देखें यहां पर सरपंच का कहना है कि जब से बर्वारा चंडिगर रोड बंद किया गया है तब से लोगों को परेशानी है विरोध किया तो बीड़ार ने अधिकारियों ने रिपोर्ट की रिपोर्ट की दिवार के साथ यह रोड बना कर दे दिया अगर सीधे रस्ते से आते तो तलवंडी राणा की दूरी साल से 13 किलोमेटर बनती है लेगिन अब डंडूर होकर यहां धांसु मायड वमिर्जापूर होकर आते हैं तो 25 किलोमेटर की दूरी पड़ती है ऐसे में लोगों को दो गुना दूरी तैह करने पड़ेगी फ्यू यहां पुराने एर्पोर्ट के साथ कनेक्ट नहीं है इसके पिछ से यह हो निकलता है यहां विरौग동 की दिवार तोड़कर इस अधिकारी की में मामिला लाया गया है जैसे अधिकारियों के अदरेस होंगे आगे की करवाई प्रस्जा उयू सुनर्ग Candis usuag तो यहां यह अ अपडेट थी तो याद यह रोड तो बंद होना ही था क्योंकि यह दोनों बीचों के रनवे के बीच में था अभी जो नेक्स्ट जो रोड दे रहे हैं वो यार डबल किलोमेटर पड़ता है यानि ते तो वह तेरा के राउंड है तो डबली मानलो यार 25 और डबली हो गया है तो यह इसे फ्यूल वेगरा खर्च होगा तो बाकी मान भी आपको आपडर में मिलता हूँ तो मिलता है नेक्स वीडियो में वीडियो देखने के लिए अगया है थेंक्यों सॉमस्ट तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद्ध